Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे types of plate boundaries के बारे में। Types of plate boundaries क्यों पढ़ना है पहले ये समझो। पिछले वीडियो में मैंने आपको plate tectonic theory समझाई, बोलो हाँ। अब plate tectonic theory में आपको ये समझ में आ गया लिथोस्फेरिक प्लेट्स हैं, स्लैब्स हैं, वो क्या कर रही है, मैग्मा के ऊपर फ्लोट कर रही है। अब ऐसा नहीं है कि वो स्टैटिक है, मूव करेगी, मूव करेगी तो टकराएँगी भी, एक दूसरे से दूर भी जाएँगी। तो जो प्लेट्स है ना, उनके बीच में जो भी अलग-अलग तरह से बाउंड्रीज बनती हैं, ठीक है, वो आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। अब एक मजेदार चीज और क्या है, जैसे प्लेट्स की भी बात करते हो तो कुछ ओशियानिक प्लेट्स होती है, कुछ कॉन्टिनेंटल प्लेट्स होती है। ओशियानिक प्लेट्स की अलग कैरेक्टरिस्टिक होती है, कॉन्टिनेंटल प्लेट्स की अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। इस वीडियो में आपको कुछ कंसेप्ट बताऊँगा, इंपॉर्टेंट बेसिक्स, फंडामेंटल्स, ठीक है। तो उससे क्या होगा, उससे आपको ये प्लेट्स के बारे में जितना भी फिर टकराना, क्या बनना है, पहाड़ बनना है, ट्रेंच बनना है, वो सारे डाउट्स जो है क्लियर हो जाएँगे। ये टॉपिक आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा है, लेकिन नाइन्थ और इलेवेंथ में फर्क आ जाता है। वही चीज आपको यहाँ पे समझना है कि नाइन्थ और इलेवेंथ के हिसाब से कंटेंट भी बदलता है, ठीक है। तो हम और डिटेल में पढ़ेंगे और अच्छी तरह से पढ़ेंगे what are the different types of plate boundaries. इतना समझ में आया? चलो देखो, तो there are three types of plate boundaries, no doubt, ज्यादा बढ़ नहीं जाएगी। तीन तरह की ही Plate Boundaries होती है। डाइवर्जेंट जो एक दूसरे से डाइवर्ज होती है, कन्वर्जेंट जो एक दूसरे से कन्वर्ज करती है, ट्रांसफॉर्म, ठीक है। तो यही तीन बाउंड्री आपने नाइन्थ में भी पढ़ी थी। अब और अच्छे से समझो, डाइवर्जेंट बाउंड्रीज में क्या होता है कि जो अलग-अलग प्लेट्स है, चाहे वो ओशियानिक हो चाहे वो कॉन्टिनेंटल हो, वो एक दूसरे से जब क्या होता है दूर चले जाती है, डाइवर्ज कर जाती है, वो डाइवर्जेंट बाउंड्रीज कहलाती है। अब वो, वो दूर जाएगी तो नीचे जो बैठा है वो ऊपर आएगा, कौन बैठा है नीचे? मैग्मा, तो मैग्मा बाहर इरप्ट कर जाता है, ठीक है। तो डाइवर्जेंट बाउंड्रीज पे क्या होगा, वॉल्केनिक इरप्शन होगा। आया समझ में? इसी तरह से हम पढ़ते हैं सारा सब कुछ। चलो, तो डाइवर्जेंट बाउंड्रीज, डाइवर-, डाइवर्जेंट बाउंड्रीज क्या है? Where crust is generated as the plates pull away from each other. Plates एक दूसरे से दूर चले गई तो वैक्यूम नहीं बनेगा यहाँ पे खाली, यहाँ पे लावा इरप्ट होगा, लावा इरप्ट होगा तो नई क्रस्ट बनेगी। आगे समझ में? तो हमेशा ध्यान रखना, सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी जो बताई गई थी आपको अभी पिछले वीडियो में पढ़ के आए, उसमें डाइवर्जेंट बाउंड्रीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि सी फ्लोर स्प्रेड ही कहां पे होती है, जहाँ से दो प्लेट्स एक दूसरे से डाइवर्ज करती है, ठीक है। तो न्यू, अ, अ, डाइवर्जेंट बाउंड्रीज क्या होगी, where new crust is generated as the plates pull away from each other. Clear हुआ ना? यहाँ पे देखो इमेज में ये दोनों प्लेट्स भागी एक दूसरे से दूर और नीचे से लावा बाहर आया, ठीक है, हैप्पी दिवाली। तो उस तरह से क्या हो जाएगा, यहाँ पे नई प्लेट बनती है, नई क्रस्ट बनती है, प्लेट नहीं नई क्रस्ट बनती है। The sites where the plates move away from, uh, each other are called spreading sites. और ये जो साइट्स होती है ना, जैसे हम, अ, इस रीजन को अगर देखोगे तो इस रीजन पे क्या हो रहा है, प्लेट्स एक दूसरे से स्प्रेड हो रही है, तो उसे स्प्रेडिंग साइट कहा जाता है। समझ में आ गया ये? ठीक, एग्जाम्पल बहुत अच्छा है यहाँ पे मिड अटलांटिक रिज का। मिड अटलांटिक रिज कहाँ है? चलो मिड अटलांटिक रिज बताते हैं आपको। ये रही मिड। तो देखो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो पूरा का पूरा रीजन है, ठीक, मतलब इसमें आप प्लेट्स कौन कौन सी ले लो, नॉर्थ अमेरिकन प्लेट और साउथ अमेरिकन प्लेट, ये इस तरफ डाइवर्ज कर जाएगी, ठीक है, और ये इस तरफ डाइवर्ज कर जाएगी, अफ्रीकन प्लेट और यूरेशियन प्लेट है हमारी। तो डाइवर्जेंस हुआ तो बना क्या है यहाँ पे, जो एग्जाम्पल हमारा कह रहा है मिड, अ, मतलब मिड अटलांटिक रिज पूरी की पूरी क्रिएट हो गई है, ठीक है, मिड अटलांटिक रिज क्रिएट हो गई, जैसे जहां पे कंटिन्यूस वॉल्केनिक इरप्शन होता रहता है, नई क्रस्ट क्रिएट होते रहती है, और छोटे-छोटे स्मॉल माउंटेन्स जो है वो सबमर्ज्ड है under the water, under the Atlantic Ocean, ठीक है। तो एग्जाम्पल ध्यान रहेगा ना, वही चीज मैंने आपको समझाई यहाँ पे क्या कि मिड अटलांटिक रिज जो एक तरह की डाइवर्जेंट बाउंड्री का एग्जांपल है कि जब प्लेट्स डाइवर्ज हो जाती है, प्लेट्स कोई भी हो, चाहे ओशियानिक प्लेट हो चाहे कॉन्टिनेंटल प्लेट्स हो, जब डाइवर्ज करेगी तो हमेशा नई क्रस्ट बनाएंगी, ठीक है। एग्जांपल मिड ओशियानिक रिज जैसे है, तो वो छोटी-छोटी रिजेस भी बन जाती है वहां पे। क्लियर हुआ ये था। तो where new crust is generated as the plates pull away from each other. Clear है ये पॉइंट। अब दूसरा पार्ट देखो अगर, तो कन्वर्जेंट बाउंड्रीज, इसे अच्छे से समझना। कन्वर्जेंट बाउंड्रीज में आपको बहुत सारी चीजें जानने को मिलेगी, ठीक है। इसमें मेन आपको बेसिक्स समझाऊंगा मैं, क्लियर। तो, uh, where the crust is destroyed as one plate dives under another. पिछले वाले जो बाउंड्री थी, पिछले वाली जो पिछली बाउंड्री आपने पढ़ी डाइवर्जेंट वाली, तो उसमें क्या देखा कि नई क्रस्ट बनती है। क्यों? क्योंकि डाइवर्ज हो रही है तो नीचे से लावा आ रहा है, मतलब मैग्मा बाहर आ रहा है, लावा बन के बाहर वो नई क्रस्ट बना देता है। यहां लेकिन क्या हो रहा है, यहां खेल उल्टा हो गया। कन्वर्जेंट बाउंड्रीज है ना, तो कन्वर्जेंट बाउंड्री जब कन्वर्ज करती है तो अब ऐसा थोड़ी ना कि एक के ऊपर एक आप ये विजुअल देख के तो बोलते हैं कि सर पहाड़ बनेगा, लेकिन हमेशा पहाड़ नहीं बनता है, जो पुरानी क्रस्ट है वो डिस्ट्रॉय होती है। कैसे डिस्ट्रॉय होती है बताएं आपको। चलो देखो डिस्ट्रक्शन का वो एक एग्जांपल विजुअल देखो कि ये दोनों प्लेट्स थी, ठीक है, अब दोनों मतलब कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट है मान के चलो, दोनों कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट जब एक दूसरे से क्या होती है कन्वर्ज करती है, ठीक है, तो ये नीचे सबडक्शन हो जाता है एक प्लेट का, एक प्लेट का सबडक्शन होता है, तो अब ये नीचे जो जा रही है ना प्लेट, ये प्लेट कहां जा रही है पाताल में, वहां पे मैग्मा है पूरा, तो वहां पे सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ठीक है। और ये डिस्ट्रॉय जो हुई तो वही कहीं पे जहां पे डाइवर्जेंस हो रहा होगा वहां वॉल्केनो बन के बाहर निकल आएगी, ठीक है। तो इस तरह से साइकिल चलता रहता है पूरा। अब इसमें जानने वाली चीज क्या देखो, अब दो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट टकरा रही तो आपको क्या बनते हुए दिख रहा है, ये माउंटेन बनते हुए दिख रहा है, ठीक है। अब यही सवाल है कि सर अलग अलग तरह से जब क्या होता है डाइवर्जेंस होता है, मतलब अलग अलग तरह से कन्वर्जेंस होता है, सॉरी, ठीक है, तब क्या क्या बनता है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो, uh, the location where shrinking of plate occurs is called a subduction zone, ठीक है। दो प्लेट टकरा रही तो एक को तो नीचे जाना ही पड़ेगा ना, और जो प्लेट नीचे जाती है, uh, वो मतलब सबडक्टिंग प्लेट होती है, और जो हाँ जो जगह होती है ना उसे सबडक्शन जोन कहा जाता है। सबडक्शन जोन भी समझ में आ गया आपको। चलो अब ये पार्ट समझो, there are three ways in which convergence can occur, ठीक। देखो मेन डिफरेंस अगर आप कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट बाउंड्रीज में क्रिएट करोगे तो मेन डिफरेंस क्या हो जाएगा कि जो कन्वर्जेंट बाउंड्रीज है वो क्रस्ट को खत्म कर रही है और डाइवर्जेंट बाउंड्रीज क्रस्ट को बना रही है। अब उसके बाद अगर आप कन्वर्जेंट बाउंड्रीज को ही समझोगे तो there are three ways in which convergence can occur. Convergence कैसे हो सकता है? या तो एक ओशियानिक और एक कॉन्टिनेंटल प्लेट टकराए, मतलब एक प्लेट ओशियानिक प्लेट एक कॉन्टिनेंटल प्लेट है, टकरा दो दोनों को, कन्वर्ज करवा दो, ठीक है। दूसरा कन्वर्जेंस हो सकता है दो ओशियानिक ओशियानिक प्लेट ही आपस में कन्वर्ज कर जाए तो भी कन्वर्जेंस टक्कर हो गई, ठीक है। अब तीसरा टक्कर का हो सकता है कि दो कॉन्टिनेंटल प्लेट इस तरह से टकराए तो दो कॉन्टिनेंटल प्लेट्स भी आपस में कन्वर्ज कर सकती है। एक सवाल पूछूं, ठीक है, सोचना, मुझे पता है, देखो अभी आपको बेसिक्स उतने क्लियर नहीं अगर होंगे ना तो आपसे नहीं बनेगा, और बेसिक्स क्लियर होंगे तो सवाल बनेगा बिल्कुल। और कुछ चीजें हम पढ़ चुके हैं पहले, इसलिए पूछ रहा हूं सवाल। आप मुझे ये बता सकते हो कि कब टक्कर होगी तो क्या बनेगा? मतलब कि अगर कन्वर्जेंस ओशियानिक प्लेट और कॉन्टिनेंटल प्लेट के बीच में होता है तो फॉर्मेशन किस चीज का होगा? अगर कन्वर्जेंस ओशियानिक प्लेट और आ, आ, कह सकते हैं दो ओशियानिक प्लेट के बीच में होता है तो फॉर्मेशन ऊपर क्या होगा? प्लेट तो लिथोस्फीयर तो नीचे टकरा रहा है, ऊपर क्या आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे? ठीक है, कुछ लोग हाँ भी बोल देंगे कि हाँ सर हमें पता है, कुछ लोगों को नहीं पता होगा। तो ये जानना कब आएगा, मतलब इसकी सही जानकारी कब मिलेगी आपको? जब आपके बेसिक्स क्लियर होंगे। बेसिक्स कैसे, चलो स्टार्ट करते हैं शुरू से। देखो आपको इतना मैं बता चुका हूं पहले भी कि कॉन्टिनेंटल प्लेट क्या होती है, लाइट होती है, उतनी डेंस नहीं होती है, वो हल्की होती है। ओशियानिक प्लेट जो होती है उसकी डेंसिटी ज्यादा हैवी होती है। अब जब टक्कर होगी तो मैंने आपको विजुअल के साथ में पिछले चैप्टर में बताया था, जब टक्कर होगी कन्वर्जेंस होगी तो हमेशा जो हैवी प्लेट है वो नीचे सबडक्ट कर जाएगी, ठीक है, जो भारी है वो नीचे सबडक्ट कर जाएगी, लाइट वाली जो ऊपर बाउंस कर जाएगी, ठीक है, तो कॉन्टिनेंटल प्लेट ऊपर उठ जाएगी। क्लियर? तो अब इस केस में अगर हम देखते हैं कि when convergence occurs between oceanic and continental plate, ठीक है, तो जगह तो चलो यहां पे बताते हैं, देखो ये क्या हो गया, कॉन्टिनेंटल प्लेट जो दिखने में बड़ी है लेकिन डेंसिटी कम है तो लाइट है वो, और ये हो गई ओशियानिक प्लेट जो जिसकी डेंसिटी क्या है, ज्यादा है, ठीक है, डेंसिटी ज्यादा है। टक्कर हुई तो टक्कर होने से क्या होगा, सबडक्शन होगा, ये नीचे चले जाएगी। कौन सी प्लेट नीचे चले गई, ओशियानिक प्लेट नीचे चले गई, कॉन्टिनेंटल प्लेट्स ऊपर बाउंस कर गई, कॉन्टिनेंटल प्लेट्स ऊपर बाउंस कर गई हल्की सी ऐसे। तो आप देखो जब टक्कर हुई तो क्या बना, यहां पे बनती है डीप ट्रेंचेस, ठीक है, सबडक्शन हुआ ना, ट्रेंच बनती है, जैसे आ, ये इधर देखोगे तो आपको समझ में आएगा, सबडक्शन हुआ यहाँ पे, ये कॉन्टिनेंटल थी, ये ओशियानिक प्लेट थी, विजुअल देखो अच्छे से, सबडक्शन हुआ तो यहां पे बनी डीप ट्रेंच, और इधर की तरफ जो कॉन्टिनेंटल प्लेट थी लाइट थी वो बाउंस कर गई, तो यहां क्या बना, यहां आप देखो माउंटेन बन गए, ठीक है। इसका एक एग्जांपल दूं वर्ल्ड वाइड, मतलब इसे वर्ल्ड में आप देखोगे कि कहां हुआ है सर, आपको कैसे पता कि ऐसा होता है, चलो एक एग्जांपल देते हैं हम आपको। अच्छा ठीक, ये देखो नास्का प्लेट जो है ओशियानिक प्लेट है, और साउथ अमेरिकन प्लेट जो है कॉन्टिनेंटल प्लेट है, ठीक, दोनों प्लेट टकराई, कन्वर्जेंस हुआ। अब कन्वर्जेंस हुआ ना तो नास्का प्लेट क्योंकि ओशियानिक प्लेट हैवी थी सबडक्ट कर गई, तो यहां ट्रेंच देखने को मिलेगी आपको, ठीक है, यहां पे चिली, पेरू, ये जो कंट्रीज है इनके यहां पे ट्रेंच है, ट्रेंच है ओशियन वाले पार्ट पे, और ओशियानिक प्लेट कॉन्टिनेंटल प्लेट जो लाइट थी तो ऊपर बाउंस कर जाएगी, तो यहां आपको माउंटेन्स भी देखने को मिलेंगे, एंडीज माउंटेन्स। आया समझ में? तो इस तरह से क्या है, इस तरह से यह फिनोमेना पूरा काम करता है। क्लियर हुआ? चलो मजा आ रहा नहीं आ रहा बताना। फिर आप अगर दूसरा केस देखते हैं हम, दूसरा केस किधर है, ये रहा, बिटवीन टू ओशियानिक प्लेट्स, दो ओशियानिक प्लेट अगर टकराती है तो क्या होगा सर? अब अब बोलोगे सर दोनों ही हैवी, अब बताओ कौन जाएगा नीचे सबडक्ट कौन करेगा? स, आ, सवाल में ही जवाब चुका है, दोनों ही हैवी है, जो ज्यादा हैवी होगा वो सबडक्ट करेगा, ठीक है, तो जो ज्यादा हैवी होगा वो सबडक्ट करेगा। हम देखते हैं कहां पे, यहां पे पैसिफिक प्लेट और फिलीपीन सी प्लेट जो है, दोनों ओशियानिक प्लेट है, दोनों हैवी प्लेट है, दोनों टकराई, अब क्या होगा, आप देखोगे पैसिफिक प्लेट जो है तो सबडक्ट करते चली गई, ठीक है, उससे क्या हो रहा है कि यहाँ ट्रेंच बनेगी, माउंटेन नहीं बनेंगे, यहाँ ट्रेंच ही ट्रेंच बनेगी, ठीक है, कॉन्टिनेंट नहीं है ना, लाइट नहीं है जो बाउंस कर जाएगी, ये बाउंस नहीं करेगी, ये बस उसके ऊपर रहेगी और दूसरी प्लेट नीचे सबडक्ट करते जाएगी, तो यहाँ ट्रेंच बनते चले जाएगी, तो यहाँ ट्रेंच बनी रही है, मरियाना ट्रेंच डीपेस्ट ट्रेंच बन गई वर्ल्ड की। क्लियर हुआ? तो ये फिनोमिना इस तरह से काम करता है, इस तरह से सबडक्शन और ये सारी चीजें काम करती है। क्लियर है? अब अगर तीसरा केस देखो कि दो कॉन्टिनेंटल प्लेट्स अगर क्या होती है आपस में कन्वर्ज होती है, तो सर अब तो दोनों ही लाइट है, कोई नहीं नीचे सबडक्ट करेगा, ठीक है, तो इसमें भी वही वाली बात आ जाती है कि दो, दोनों में से जो ज्यादा लाइट है वो ज्यादा ऊपर बाउंस कर जाएगा और जो थोड़ी हैवी है वो नीचे की तरफ सबडक्ट कर जाएगी। तो जैसे अब ये दो कॉन्टिनेंटल प्लेट्स टकराती है ना, तो क्या बनेगा, दिख गया आपको, क्या माउंटेन्स बन जाएँगे अगर दोनों कॉन्टिनेंटल प्लेट्स टकराती है तो, ठीक है। वर्ल्ड में कहां हो रहा है ये, चलो वर्ल्ड का एग्जांपल बताया हम आपको, तो यहां देखो अपने घर में, ठीक है, मतलब इंडियन प्लेट को अगर देखोगे, कॉन्टिनेंटल प्लेट है, इंडियन प्लेट इतना हिस्सा, ये यूरेशियन प्लेट भी कॉन्टिनेंटल प्लेट्स है, दोनों टकराई, टकराने से यहां क्या हुआ, माउंटेन्स बन गए, हिमालयन माउंटेन्स आ गया। तो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट टकराएगी, माउंटेन्स बना देगी ये। क्लियर? ये होता है कन्वर्जेंस की पूरी कहानी। ट्रेंच और माउंटेन्स का मेन फॉर्मेशन जो है, क्रस्ट का डिस्ट्रक्शन जो है कन्वर्जेंस के टाइम देखने को मिलता है। अगला सिंपल सटीक है ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज। अब ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज में ना क्रस्ट बन रही है ना क्रस्ट डिस्ट्रॉय हो रही है, ठीक है। तो where the crust is neither produced nor destroyed as plate slides horizontally past each other. तो प्लेट सबडक्ट नहीं हो रही, प्लेट्स अपलिफ्ट नहीं हो रही, प्लेट्स डाइवर्ज नहीं हो रही है, बस हॉरिजॉन्टली एक दूसरे से खिसक जाती है, ठीक है। वो हॉरिजॉन्टली जो आप कह सकते हो स्लाइडिंग होती है ना, वो ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज होती है। क्यों होता है वो समझाऊँगा मैं आपको। तो ये जो हॉरिजॉन्टल फॉल्ट क्रिएट होता है ऐसा, ठीक है, मतलब ये प्लेट है, मान लो ऐसी खिसक गई आगे, तो यहाँ पे वीक पॉइंट था, इसीलिए फॉल्ट के चलते क्या हुआ, हॉरिजॉन्टल फॉल्ट क्रिएट हुआ। तो it is perpendicular to the mid oceanic ridges. अब मिड ओशियानिक रिजेस है, जैसे मान लो मिड ओशियानिक रिजेस है, तो मिड, मिड ओशियानिक रिजेस में चीजें कैसे हो रही है, ऐसे होती है, फोर्स जो लग रहा है, बाउंड्री जो ऐसे क्रिएट होती है, और वॉल्केनिक इरप्शन ऐसे होता है ना। लेकिन ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज जो आएगी तो ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज ऐसे परपेंडिकुलर रहती है, इस तरह से परपेंडिकुलर देखने को मिलेगी। ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज जो है परपेंडिकुलर ही, अ, फोर्स लगता है, ना कि ऐसे नीचे से कुछ आप देख लो कि इरप्शन वगैरह होगा, ठीक है, वो हॉरिजॉन्टल फॉल्ट क्रिएट करता है। समझ में आया? ठीक है, तो कोई इरप्शन नहीं होगा यहां पे, लेकिन अर्थक्वेक जरूर आएगा। क्यों? देखो इरप्शन कब होता है, जब नीचे से आप अगर बाउंड्रीज मान लो डाइवर्ज कर गई तो नीचे से स्पेस मिल जाता तो इरप्शन होता, लेकिन यहां नीचे से स्पेस नहीं मिला, यहां तो हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हुआ है, तो ऊपर जो खड़ा है वो अर्थक्वेक जरूर फील करेगा कि अब भैया हिल गए हम तो, ठीक है, अर्थक्वेक जरूर वो सफर करेगा, लेकिन समझ रहे हो ना पॉइंट समझ में आ रहा है, जो ऊपर खड़ा हुआ अर्थक्वेक फील करेगा लेकिन नीचे से कोई इरप्शन नहीं होगा। तो वो चीज यहां पे no eruption but earthquake prone areas are created on transform boundaries. Clear हुआ? ठीक है, there is differential movement of portion of plate away from the axis of the earth. जैसे ये अर्थ का एक्सिस है, ठीक है, ये अर्थ है, तो अब ये प्लेट्स ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज में क्यों कन्वर्ट हो जाती है, तो आप अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स देखोगे तो क्या होता है, फिजिक्स का सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या बोलता है कि जैसे पोल से दूर भागेगी ना चीजें, तो वही चीज है, लैंडमास जो है तो लैंडमास अर्थ के रोटेशन के कारण, ठीक है। ये वही समझा रहा हूं कि ऐसा क्यों होता है कि डिफरेंशियल मूवमेंट होता है पोर्शन ऑफ प्लेट का away from the axis of earth. तो जब एक्सिस घूमता है तो पोल से दूर भागती है चीजें, प्लेट जो है वो पोल से दूर भागती है और इस कारण से वो हॉरिजॉन्टली स्लाइड कर जाती है और ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज क्रिएट होती है। क्लियर हुआ ना? तो this was all about types of plate boundaries, types of plate boundaries मैंने आपको समझाया। आशा करता हूं चीजें समझ में आई है। यहां पे हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। अब आपके मन में एक सवाल आया होगा कि चलो सर Plate Boundaries समझ में आ गई है, किस किस तरह से वो Plate Boundaries, मतलब जो मूवमेंट होता है प्लेट का वो समझ में आ गया, टेक्टोनिक प्लेट समझ में आ गया, अब वो किस स्पीड से मूव करती है हमने तो कभी फील ही नहीं किया, ठीक है। तो बहुत ही स्लो मैनर में मूव करती है वो, जो रेट है मूवमेंट का वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं, समझाने वाले हैं। आशा करते हैं यहां तक चीजें समझ में आई। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you.